नमस्कार आप सभी को। तो आइए आज हम बात करेंगे राजस्थान के प्रमुख लोक देवता पार्ट टू। दोस्तों इससे पहले हमने पार्ट फर्स्ट पढ़ा था, जिसमें हमने लगभग तीस प्रश्नों और तीस प्रश्नों के साथ में वो सारी जानकारी जो हमारे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण थी। वैसे हमारा कोई ये जो है क्वेश्चन बैंक ही नहीं चल रहा दोस्तों। इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें हम अपना टॉपिक कवर कर रहे हैं और टॉपिक कवर कर रहे हैं तो फिर बहुत सारी तमाम सारी चीजें जो है हम देख रहे हैं फिलहाल। तो उम्मीद करूंगा आप क्लास को पूरा देखेंगे और इस क्लास के अंत तक जुड़े रहेंगे। सुपर फास्ट रहेगी, ज्यादा आपका समय वेस्ट नहीं होगा। दोस्तों राजस्थान GK जो है ये यूनिट अभी चल रहा है आपके लिए कला संस्कृति, ठीक है। और कला संस्कृति में भी अब जो है आपके लिए ये लास्ट के टॉपिक है। दोस्तों मैं चाहूंगा कि आप कंटिन्यू बने रहेंगे तो मैं भी आपके लिए कंटिन्यू रख पाऊंगा, नहीं तो फिर जो है सुबह की जो आपके लिए क्लासेस होती है उसको ही कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। क्योंकि इस क्लास में दोस्तों बहुत ज्यादा मेहनत लगती है और आप लोगों का जो इंटरेस्ट है वो मुझे जहां तक लग रहा है दिन ब दिन कम होता जा रहा है ना। तो उम्मीद करूंगा कि आप इसको कंटिन्यू रखेंगे। और बाकी आपके लिए पीडीएफ की बात करें दोस्तों तो पीडीएफ की कमी बिल्कुल भी नहीं आने देंगे, ठीक है। तो आप पीडीएफ जरूर देखें, Rajasthan C E T ten plus two हो या फिर आपका ग्रेजुएशन हो, है ना, ग्रेजुएशन लेवल की आपकी सीईटी हो या फिर आपका पशु परीक्षक का एग्जाम हो या फिर कोई सा भी एग्जाम हो, बीएसटीसी पीटीटी, सभी की पीडीएफ आपको कहाँ पे मिल जाएगी दोस्तों, राजस्थान क्लासेस की वेबसाइट पर। वेबसाइट ये नाम जो है लिखना है आपको गूगल में जाकर राजस्थान क्लासेस, तो आपको आपकी अपनी वेबसाइट मिल जाएगी, ठीक है। आज का पहला सवाल और कल का लास्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि काला बाला का देवता किन्हें कहा जाता है। दोस्तों तेजाजी तेजाजी से संबंधित कल एक भी प्रश्न नहीं आया था, आज हम तेजाजी से संबंधित प्रश्न भी काफी पढ़ने वाले हैं। तेजाजी महाराज है ना, तेजाजी महाराज यानी कि ऑप्शन जो है बी आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। इन्हें काला एवं बाला देवता भी कहा जाता है। अगर बात करें दोस्तों इनके बारे में तो पाली में स्थित पांच मंजिला रामदेव जी मंदिर किस गांव में स्थित है? इनके बारे में अगर बात करें तेजाजी के बारे में तो तेजाजी के आगे तीन से चार प्रश्न आएंगे जो सारा जीके उनसे संबंधित कवर होगा। पाली में स्थित पांच मंजिला रामदेव जी मंदिर किस गांव में स्थित है? तो दोस्तों याद रखना ये इनमें से कहीं भी नहीं है, है ना, इनमें से कहीं पर भी नहीं है क्योंकि ऑप्शन डी होगा। बिराटिया खुर्द में दोस्तों मंदिर है। कहाँ पे है? बिराटिया खुर्द। बिराटिया खुर्द दोस्तों कहाँ पे है? पाली में पड़ता है बिराटिया खुर्द, याद रखना। यहाँ पे कितने मंजिला मंदिर है? पांच मंजिला मंदिर है दोस्तों। यहाँ पे मेला आयोजित होता है, अगर आपको आपने देखा होगा तो मेला भी आयोजित होता है दोस्तों। भाद्रपद दशमी को मेला जो है भाद्रपद दशमी को आयोजित होता है, ये बातें भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। भाद्रपद शुक्ल दशमी को होता है। लोक देवता हड़बू जी के पिता का नाम आपको बताना है। देखिए दोस्तों बड़ा अच्छा सवाल है, लोक देवता हड़बू जी के पिता का नाम मेहाजी सांखला, जेवर सिंह, अजमल जी या गोपाल राज। दोस्तों गोपाल राज नहीं होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा मेहाजी सांखला।
दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आपको। एक लोक देवता है दोस्तों जिनका नाम क्या है, मेहाजी मांगलिया। एक लोक देवता है जिनका नाम है मेहाजी मांगलिया, मेहाजी मांगलिया। तो दोस्तों यहाँ पे कवर आपको करना है कि आप कैसे याद रख पाएंगे। मेहाजी मांगलिया है और ये जो हड़बूजी है इनके पिता का नाम जो है, पिताजी का नाम है मेहाजी सांखला। तो ये बात जो है थोड़ी अलग हो जाएगी। इनके पिताजी के नाम की बात करें तो गोपाल राज इनके पिताजी का नाम है ना, गोपाल दास नहीं, गोपाल राज, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे। अजमल जी जो है, अजमल जी रामदेव जी के पिताजी का नाम है, रामदेव जी के पिताजी का नाम है, ठीक है। और जेवर सिंह दोस्तों आपको बताना है किसके पिताजी का नाम है। बोले सर किसका है बताओ। देखो एक बार आपको बता देना है जेवर सिंह किसके पिताजी का नाम है, आप कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। और जो मेहाजी सांखला है ना, है ना, ये किसके समय थे दोस्तों, ये किसके समय थे? आप बोले सर ये राव चूड़ा के समय थे, है ना, राव चूड़ा के समय थे ये मेहाजी सांखला, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, बालीनाथ से इन्होंने दीक्षा ली थी। लोक देवता देव नारायण जी के बचपन का नाम आपको बताना है, तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा उदय सिंह। लोक देवता देव नारायण जी के बचपन का नाम की बात करें दोस्तों तो उदय सिंह था। इनका जन्म जो है बगड़ावत गुर्जर नागवंश में हुआ था ना, बगड़ावत, बगड़ावत लिख देता हूं मैं, बगड़ावत वंश में इनका जन्म हुआ, ठीक है। दूसरी बात है इनका जन्म कब हुआ दोस्तों, तो इनका जन्म सोलह सौ नहीं सॉरी सोलह सौ नाम आ रहा है मुझे, तेरह सौ तेरह सौ विक्रम संवत में इनका जन्म हुआ, ठीक है। विक्रम संवत तेरह सौ, यानी कि आप सत्तावन वर्ष और कम कर लीजिएगा तो फिर उसमें सन ऐड हो जाएगा, है ना। सत्तावन वर्ष अगर कम कर देते हैं तो बारह सौ बयालीस ईस्वी में, ठीक है। और बाकी जो है हम बात करें इनके बारे में तो इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, ऐसा सवाल अगर बन जाए तो आसीन भीलवाड़ा में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। और बाकी आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल, और सवाई भोज इनके पिता का नाम था, इनके पिताजी का नाम क्या था? सवाई भोज बगड़ावत, पिता का नाम मैं लिख देता हूँ ऐसे। अगला सवाल देखिए दोस्तों क्या, तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल है तेजाजी का मेला कब भरा जाता है। देखिए तेजाजी से संबंधित प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए तो अच्छा सवाल है दोस्तों, भाद्रपद शुक्ला द्वितीया होगा क्या? नहीं सर नहीं होगा। भाद्रपद कृष्ण दशमी भी नहीं होगा, कार्तिक पूर्णिमा भी नहीं होगा। ऑप्शन डी को लॉक करेंगे। दोस्तों तेजाजी का मेला भरा जाता है। वैसे एक बात यहाँ से क्लियर कर लो कि तेजाजी का मेला भरा जाता है भाद्रपद दोस्तों, भाद्रपद शुक्ल दशमी को भरा जाता है, भाद्रपद शुक्ल दशमी को आयोजित होता है। अब कहाँ पे होता है ऐसा सवाल बन जाए, है ना, कहाँ पे कि भाई ये आयोजित होता है मेला, तो फिर पर्वतसर, पर्वतसर डीडवाना नागौर में, डीडवाना सॉरी डीडवाना नागौर नाम आ रहा है, डीडवाना कुचामन में, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे एक और सवाल बन जाता है कि भाई ये जो मेला है ये तेजाजी के जन्म दिवस पर या निर्वाण दिवस पर, तो निर्वाण दिवस पर आयोजित होता है। तेजाजी का इसने निर्वाण हुआ था था ना, सुरसुरा में इनको नाग ने डसा था। और देख लो, और अगर हम बात करें तो इसके संबंध में और एक चीज और रह जाती, नागौरी। नागौरी बैलों के लिए पॉपुलर है, नागौरी बैलों के लिए पॉपुलर मेला के लिए मेला, ठीक है, मेला जो आयोजित होता है। तो दोस्तों ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, बड़ा अच्छा सवाल था। अगला सवाल है कि लोक देवता तेजाजी की निर्वाण स्थली, दोस्तों निर्वाण के दिवस यानी भाद्रपद शुक्ला द्वितीया नहीं बल्कि दशमी, भाद्रपद भाद्रपद शुक्ला भाद्रपद शुक्ल दशमी के दिन, दशमी के दिन जो है हम बात करें तो निर्वाण हुआ था इनका। और कहाँ पे हुआ था दोस्तों, याद रखना सुरसुरा में हुआ था, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है। देखो सुरसुरा, सुरसुरा की बात करें दोस्तों तो सुरसुरा आपके अजमेर में पड़ता है, ठीक है। और सेंदरिया की बात करें, सेंदरिया में इनको नाग ने डसा, नाग देवता ने डसा था इनको, ठीक है। तो ये बातें भी आपको याद रखनी है, बड़ा अच्छा सवाल है। अगला सवाल देखिए, महाराणा सांगा के आराध्य देव दोस्तों कौन है? महाराणा सांगा के आराध्य देव की बात करें तो देव नारायण जी है। और देव नारायण जी का जन्म बगड़ावत नागवंशीय गुर्जर परिवार में हुआ था, आसिन में हुआ था। तो ऑप्शन डी आपका लॉक आंसर हो जाएगा। इनके बचपन का नाम क्या था? उदय सिंह था। दोस्तों मैं आपके सामने वही चीजें प्रस्तुत कर रहा हूं जो मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण है। बाकी जो है आ, मतलब अथाह भंडार पढ़ने की मुझे नहीं लगता कि आवश्यकता होगी आपको किसी भी एग्जाम के लिए। यहाँ तक सीमित रह रहे हम कि जो फैक्चुअल चीजें हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछी जा सकती है वही देखेंगे। पंद्रह सौ सड़सठ चित्तौड़ युद्ध में लड़कर वीर गति को, ये चित्तौड़ का दोस्तों कौन सा युद्ध था? ये चित्तौड़ का आपके तीसरा युद्ध था, चित्तौड़ का तीसरा शाखा था ये, ठीक है, ओके। चित्तौड़ का तीसरा शाखा जिसमें कल्ला राठौड़ ने अपनी वीरता के साथ में, यानी कि हम बात करें तो अपने प्राण तक न्यौछावर कर लिए थे। तो कल्ला राठौड़ के साथ में कौन थे दोस्तों? जयमल पत्ता, जयमल जयमल थे। और जयमल को कल्ला राठौड़ ने कंधे पर ले लिया था, उस वजह से इनको आ, मतलब जयमल पत्ता को अपने कंधे पर लिया, तो फिर जयमल और कल्ला राठौड़ दोनों ने अपने दो दो हाथ उपयोग करे, मतलब लड़ाई में तलवारें चलाने में, तो फिर इसीलिए इन्हें चार हाथों वाले देवता भी कहा जाता है। चार चार हाथों वाले देवता, हाथों वाले देवता भी इन्हें कहा जाता है। और उन्होंने उस समय वास्तव में जो वीरता दिखाई थी इस पर घायल हो गए थे सामने वाले भी, यानी कि जो दुश्मन सैनिक भी थे जो थे, ठीक है। तो ये चीजें आपने लॉक कर दी। और अगला सवाल है सही युग्म नहीं है। देखिए दोस्तों इस प्रकार का एक सवाल बन जाता है, वैसे आ, मुझे नहीं लगता कि ये सवाल पूछे एग्जाम में। रामदेव जी को कृष्ण का अवतार माना जाता है, क्या सही बात है? बिल्कुल सर सही बात है।
गोगा जी को नाग देवता का अवतार माना जाता है, ये भी ठीक बात है। पाबू जी को लक्ष्मण का अवतार माना जाता है, ठीक बात है। देव नारायण जी को शिव का अवतार मानते हैं गुर्जर लोग, नहीं, ये भगवान विष्णु का अवतार मानते हैं, देव देव भगवान को भगवान विष्णु का अवतार, ठीक है। तो ये बातें आप याद रखेंगे, बड़ा अच्छा सवाल भी था। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने ऑप्शन डी को लॉक करा है, ठीक है। अगला सवाल है, प्रथम लोक देवता जिनके नाम पर भारतीय डाक टिकट जारी हुआ। दोस्तों भारत सरकार मंत्रालय ने इस पर डाक टिकट जारी किया, कब किया, ऐसा सवाल अगर बने तो फिर दो हज़ार दस में किया। अब वो देवता कौन है? ओहो, सवाल ही ऐसे ही कर लिया, खैर कोई बात नहीं, आप दो देवता भी पढ़ लो और ये भी पढ़ लो। देवता की बात करें दोस्तों तो वो है लो देवनारायण जी, देव नारायण जी, ठीक है, उदय सिंह जी हम बात करें तो ओके सर, याद रखेंगे। और अगर बात करें दोस्तों कितने रुपए का डाक टिकट जारी हुआ, तो फिर हम बात करें तो पांच रुपए का डाक टिकट जारी हुआ, पांच रुपए का, ठीक है, ओके। दोस्तों देखो पीडीएफ फॉर्मेट के लिए आपको पीडीएफ की जरूरत है तो फिर आप राजस्थान क्लासेस की वेबसाइट को जरूर विजिट करें, ताकि आप रिवीजन भी आसानी से कर सकें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने क्लास देख ली और उसके बाद में आपको याद हो जाएंगे, ऐसा कतई या कदापि नहीं हो सकता। लंबे समय तक याद नहीं रख पाएंगे। लंबे समय तक अगर किसी चीज को याद रखना है तो फिर आपको रिवीजन करना ही पड़ेगा, ठीक है, ओके। राज्य की सबसे बड़ी फड़ देवनारायण जी की है। इसके दौरान वाद्य यंत्र का उपयोग लिया जाता है दोस्तों। रावण हत्या का क्या? नहीं सर, रावण हत्या का प्रयोग किस किस में किया जाता है दोस्तों? फड़ बात सकते के समय एक तो पाबू जी के भोपे काम में लेते हैं, पाबू जी के भोपे, और एक जो है लेते हैं डूंग जी ज्वार जी, है ना, या ज्वार जी डूंग जी कह लो, या डूंग जी ज्वार जी के भोपे जो है इसका प्रयोग लेते हैं, ज्वार जी के भोपे प्रयोग लेते हैं, ठीक है। ये तो हो गया। सारंगी नहीं होगा दोस्तों, ठीक है, शहनाई भी नहीं होगा, और जंतर हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों, है ना। जंतर एक कैसा वाद्य यंत्र है? जंतर एक तत्व वाद्य यंत्र है दोस्तों, याद रखना। जंतर कैसा वाद्य यंत्र है? तत्व वाद्य यंत्र है। और गुर्जर जाति के भोपों द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है, गुर्जर जाति के भोपों द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है, ये बातें आप याद रखेंगे। और वैसे राज्य की सबसे बड़ी फड़ जो मानी जाती है या फिर किस देवता की फड़ जो है, ऐसा सवाल भी बन सकता है। लोक देवता कल्लाजी की छतरी जो है चित्तौड़गढ़ किले के किस पोल पर बनी हुई है? दोस्तों सवाल तो इतना ही पूछा जाएगा कि आ, ये जो कल्लाजी की छतरी है कौन से किले में बनी हुई, तो तो फिर आपको याद रखना ही है कि वे चित्तौड़गढ़ किले में बनी हुई। लेकिन जब पूछे ऐसा नहीं पूछेंगे कि भाई किस पोल पर है, तो आप हालांकि याद रखना चाहो तो रख सकते हैं, भैरव पोल पर बनी हुई है। और इनकी बात करें तो प्रतिमा भी है सामरिया गांव में, ठीक है, सामरिया में ना, हाँ डूंगरपुर में, ठीक है। तेजाजी से संबंधित सही नहीं है, ठीक है दोस्तों, तेजाजी से संबंधित सही नहीं है। इनके पिताजी का नाम जो था वो था ताहड़ जी दोस्तों, याद रखना, बड़ा अच्छा सवाल है। माता का नाम साडू रानी, ये गलत बात है दोस्तों। साडू रानी किनके माता का नाम था? साडू रानी देव नारायण जी की माता का नाम था, देव नारायण, ठीक है, देवनारायण जी की माता का नाम था। तो इनकी माता का नाम क्या था सर, पता नहीं, ठीक है। इनकी माता का नाम जो था ना वो था आ, दोस्तों राम कुंवरी, ठीक है, क्या नाम था? राम कुंवर। तो ये बातें आप याद रखेंगे। घोड़ी का नाम लीलन था, ठीक बात है। पत्नी का नाम पेमल दे था, ठीक बात है। जिनकी गायें बचाने के लिए गए थे जिस समय इनको नाग ने डसा था वो गाय किसकी थी, तो ये भी आपको याद रखना है, लाचा गोजरी की गाय थी, ठीक है। तो दोस्तों याद रखना है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, ये भी कृषि कार्यों के उपकारक देवता किसे माना जाता है, ये भी उन्हीं से संबंधित सवाल है। बोले सर तेजाजी को लॉक करेंगे, ठीक है साहब तेजाजी को लॉक करेंगे। किसान जो लोग होते हैं, किसान लोग, वो हल जोतने से पहले तेजा टेर गाते हैं, है ना, तेजा टेर नामक गीत गाते हैं, तेजा टेर नामक गीत गाते हैं। तो फिर ये जो है कृषि के उपकारक देवता माने जाते हैं, इनको याद करा जाता है। दोस्तों इनको वैसे सांपों के देवता भी कहते हैं वैसे, है ना, और इनको गौरक्षक भी कहते हैं। वैसे मैं लिख देता हूँ कृषि कार्यों के उपकार उप, कार्यों के उपकारक, ठीक है। देखो कृषि कार्यों के उपकारक, ठीक है, काला बाला का देवता, काला बाला का देवता, ठीक है, ओके। और नाग देवता के रूप में, नाग देवता के रूप में, हाँ ठीक है। और एक बात और है, गौ रक्षक के रूप में, गौ रक्षक के रूप में, ये सारी जो उपाधियां हम लोक देवता तेजाजी को दे सकते हैं, ठीक है। गायों के मुक्तिदाता भी कहते हैं। भूरिया बाबा का मुख्य मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? भूरिया बाबा पॉपुलर है दोस्तों राजस्थान में, भूरिया बाबा है ना। भूरिया बाबा को आप गौतमेश्वर बाबा भी कह सकते हैं या गौतम बाबा भी कह सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गौतम बाबा। बहुत सारे जो सवाल बनते हैं सारे के सारे यहीं पे क्लियर करेंगे हम लोग, ठीक है। गौतम बाबा या फिर गौतमेश्वर बाबा, गौतमेश्वर बाबा, ठीक है, गौतमेश्वर बाबा। दोस्तों इनका मेला कहाँ पे आयोजित होता है? अगर बात करें तो चोटीला सिरोही के अंदर आयोजित होता है। तो मेला कहाँ पे हो जाएगा? चोटीला सिरोही में, ठीक है सर, सिरोही। अगर मैं आपसे बात करूं कि भाई इनका एक और मेला आयोजित होता है, वो कहाँ पे होता है? बोले सर अरनोद में, जिसे हम कहते हैं लकी मेला। अरनोद प्रतापगढ़ में दोस्तों इन देवता का लक्की मेला आयोजित होता है, लक्की मेला आयोजित होता है, याद रखना। और इसी प्रकार एक और लक्की मेला है ना करौली का, केला देवी का, उस प्रकार से ये सेम है, ठीक है। तो मीणा जाति के आराध्य है दोस्तों, किसके हैं? मीणा जाति के, मीणा जाति के आराध्य है, जाति के आराध्य है। और मीणा जो है इनकी झूठी कसम नहीं खाते, ठीक है। तो ये बातें आप याद रखेंगे। अगला सवाल है कि जाखड़ जाति के कुल देवता किस जिले के जिले से संबंध रखते हैं। हालांकि जाखड़ जाति के देवता है कौन? बोले सर वीर बिग्गा जी है। वीर बिग्गा जी ऑप्शन में नहीं है तो फिर भी हमें आंसर देना होगा। वीर बिग्गा जी दोस्तों, वीर बिग्गा जी का संबंध ऑप्शन बी के साथ में होगा, बीकानेर। और किस जाति के कुल देवता माने जाते हैं? जाखड़ जाति के कुल देवता माने जाते हैं। अब बात करते हैं इनके पिता की। पिता दोस्तों इनके कौन थे? इनके पिता थे मेहन जी, ठीक है, मेहन जी, ओके सर। और इनकी माता का नाम, माता का नाम था सर सुल्तानी। और दोस्तों अगर इनके बारे में और भी एक बात याद रखें कि भाई इनका जो है स्थान कहाँ पे है, तो बिग्गा गांव में है। कहाँ पे है? बिग्गा गांव में। तो ये बातें आपको याद रखनी है बस, इससे ज्यादा कुछ भी याद रखने की आवश्यकता नहीं है। अगला सवाल है, लोक देवता देव बाबा कौन थे? देखिए दोस्तों, लोक देवता देव बाबा के बारे में सवाल किया जा रहा है। पशु चिकित्सक थे, बिल्कुल साहब थे, है ना। लोक देवता देव बाबा पशु चिकित्सक थे, बिल्कुल हमने बात करी है। कोई नहीं, भविष्य दृष्टा शकुन शास्त्र नहीं, ऑप्शन ए ही हम करेंगे फिलहाल के लिए, ठीक है। और ये मतलब एक प्रकार से आयुर्वेद का इनको बहुत ज्यादा ज्ञान था और ये पशु पशुओं के पालनहार कह लीजिएगा इनको, ठीक है। और भी अगर बात करें इनका जो स्थान है नगला जहाज, नगला जहाज इनका स्थान है। पशु पशुओं के पालनहार, पशुओं के पालनहार हम बात करें तो ये इनको कहा जाता है, ठीक है। तो मोस्टली इनके संबंध में क्या एक स्थान ही पूछा जा सकता है, बाकी ज्यादा नहीं। तलीनाथ जी किसके शिष्य थे दोस्तों? तलीनाथ जी के गुरु कौन थे? इनमें से गुरु गोरखनाथ या गुरु बालीनाथ या गुरु जालंधरनाथ या फिर उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी तो बात ही नहीं बनती, गुरु जालंधरनाथ हो जाएगा। गुरु जालंधरनाथ की बात करें दोस्तों तो चमत्कारिक पुरुष ये भी थे गुरु जालंधरनाथ, तो चमत्कारिक पुरुष जो थे वो तलीनाथ जी भी थे। आ, दोस्तों एक सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा कि तलीनाथ जी का मूल नाम क्या था, है ना। तल्लीनाथ जी का, तल्लीनाथ का मूल नाम आपको बताना है, यानी कि बचपन का नाम आपको बताना है, ठीक है। तो आप कमेंट करके हमें जरूर बताएं, मैं वेट करूंगा, ठीक है। मल्लीनाथ जी का मेला कहाँ पे पड़ता है दोस्तों बताइए। मल्लीनाथ जी का मेला जो है आपके आयोजित होता है तिलवाड़ा, तिलवाड़ा आपके बा, बा, बालोतरा में पड़ता है। और यहाँ पे ये जो मेला है ना, ये चैत्र कृष्ण अष्टमी से शुरू होता है। चैत्र कृष्ण अष्टमी से शुरू होकर जो है चैत्र शुक्ल कब तक बढ़ता है दोस्तों? एकादशी, सॉरी अष्टमी नहीं एकादशी है, एकादशी होगा, है ना। चैत्र कृष्ण एकादशी से, एकादशी से चैत्र शुक्ल, चैत्र शुक्ल एकादशी तक, एकादशी तक। तो दोस्तों ये बातें आप याद रखेंगे, ठीक है। ओके सर, तक है ना, यहाँ पे मैंने तक नहीं लिखा, यहाँ से लिख देते हैं, यहाँ तक लिख देते हैं। और ये जो हुआ है उसके बाद में अगर हम बात करें कि तिलवाड़ा में जो है कहाँ पे पड़ता है, तो भाई लूणी नदी के किनारे है ना, लूणी नदी के किनारे, लूणी नदी के किनारे आयोजित होता है, ठीक है साहब, ओके। पहले ये बाड़मेर में हुआ करता था, बालोतरा में हो गया। अब एक और सवाल बने कि भाई मालानी क्षेत्र जो है ना, ये माल मलीनाथ जी के संबंध में ही पड़ा है, और रूपादेवी इनकी पत्नी का नाम था। अब मलीनाथ जी भी पूजे जाते हैं और रूपा देवी पूजे जाते हैं, ठीक है। तो अगला सवाल है, मालवा सूबेदार निजामुद्दीन को किस लोक देवता ने परास्त किया? देखिए दोस्तों, अड़बू जी की हम बात करें, अड़बू जी जो थे ये जोधा जी के समकालीन थे। अड़बू जी किसके समकालीन थे? जोधा के समकालीन थे राव। और अगर मेहाजी की बात करें, मेहाजी मांगलिया, तो राव चूड़ा के समकालीन थे, राव चूड़ा के समकालीन थे, ठीक है। अब यहाँ पे जो बात बन रही है वो बन रही है, अच्छा खैर बात ये अलग बन रही है यहाँ पे, है ना। मालवा सूबेदार निजामुद्दीन को किस लोक देवता ने परास्त करा? तो ये मल्लीनाथ जी होगा दोस्तों राइट आंसर, ठीक है, मल्लीनाथ जी हो जाएगा। इन्होंने तेरह सौ अठहत्तर में चूड़ा की सहायता करी थी और चूड़ा की सहायता इन्होंने भी करी थी, मेहाजी ने भी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी को लॉक करेंगे हम फिलहाल। तो मेहाजी और मल्लीनाथ जी दोनों ने, मेहाजी मल्लीनाथ जी है ना, मेहाजी और मल्लीनाथ जी जो लिखे वो काम ही आए हैं खैर। तो मेहाजी मल्लीनाथ जी दोनों ने चूड़ा का साथ दिया था। अगला सवाल है, हिमाचल प्रदेश में बालकनाथ के रूप में देवता को पूजा जाता है, ऐसे आपको याद रखना है कि केसरिया कुंवर जी को लॉक करेंगे दोस्तों, केसरिया कुंवर जी है ना, ऑप्शन, अरे सॉरी केसरिया कुंवर जी कहाँ, हिमाचल में है ना, तो रूपनाथ जी, रूपनाथ जी दोस्तों, रूपनाथ जी को एक और नाम से जानते हैं हम, झरड़ा जी है ना, झरड़ा जी भी कहते हैं हम, क्या कहते हैं, झरड़ा जी भी कहते हैं। रूपनाथ जी दोस्तों कौन थे? ये पाबू जी के भतीजे थे और बूढ़ो जी के पुत्र थे। इन्होंने बदला दिया लिया था अपने फूफड़ जी से, है ना, ठीक है, जिंदराव खींची से। तो ये बातें आपको याद रखना है। अगला सवाल है कि कल्ला जी से संबंधित नियम में से गलत क्या है? कल्ला जी से संबंधित दोस्तों, कल्ला जी को चार हाथों वाले देवता कहा जाता है, ठीक है, ये रहा, इन्हें चतुर्भुज का स्वरूप माना जाता है। कल्ला जी के गुरु भैरवनाथ जी थे दोस्तों, क्या ये सही बात है? ठीक है। इनके पिताजी अचला जी थे, ये भी ठीक बात है। इनका जन्म मेवाड़ में हुआ, ये ही गलत बात है। इनका जन्म मेवाड़ में नहीं बल्कि मारवाड़ में हुआ था दोस्तों, मारवाड़ में हुआ था इनका जन्म, ठीक है, मारवाड़ में इनका जन्म हुआ था। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी होगा, मारवाड़ में इनका जन्म हुआ। और मीरा जो मीराबाई जो थी, मीराबाई जो थी वो कौन थी दोस्तों, याद रखना, मीराबाई जो थी वो आपके थी आ, इनके चचेरी बहन थी मीराबाई, ठीक है, चचेरी बहन थी इनकी मीराबाई, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। आलम जी किस जिले में पूजनीय है दोस्तों, बताना है। आलम जी जो है वो किस जिले में पूजनीय है, ऐसा सवाल आपसे किया जा रहा है और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बाड़मेर। आलम जी किस जिले में पूजनीय है दोस्तों? आलम जी बाड़मेर में पूजनीय है। आलम जी का धोरा बाड़मेर में है, वैसे आपको पता होगा।
यहाँ पे मेला भी भरता है दोस्तों भाद्रपद महीने में, है ना। भाद्रपद शुक्ल शुक्ल पक्ष में, शुक्ल पक्ष की द्वितीया को कह लो या फिर दूज को कह लो, ये बातें आपको याद रखनी है। अगला सवाल है कि वर्ष में दो बार मेला भरता है, वर्ष में दो बार मेला आयोजित होता है। वीर पनराज जी, देव बाबा। देखो वीर पनराज जी और देव बाबा, इनमें से जैसे कि केवल एक सही होगा या फिर केवल दो सही है, या एक और दो दोनों सही है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों वर्ष में दो बार मेला आयोजित होता है, एक और दो दोनों सही, ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। पनराज जी की बात करें दोस्तों, पनराज जी की बात करें तो ये जैसलमेर से संबंध रखते हैं, ठीक है। और अगर बात करें देव बाबा की दोस्तों, तो देव बाबा जो है संबंध रखते हैं आपके नगला जाज, नगला जाज से। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है और दोनों का मेला जो है वर्ष में दो बार आयोजित होता है। किरणधारी किसे कहा जाता है? देखिए दोस्तों किरणधारी और एक नाम आता है किरण काबरा, किरण काबरा, ठीक है। एक आता है किरण काबरा और एक किरणधारी। किरण काबरा की बात करें तो हम कल बात कर चुके हैं, और किरणधारी की बात करें तो देवनारायण जी कल्ला जी के सेवक जो लोग होते हैं, मुख्य सेवक जैसे कहते हैं हम, मुख्य सेवक जो लोग होते हैं, सेवक होते हैं, उनको जो है किरणधारी कहा जाता है, ठीक है। और किरण काबरा दोस्तों घोड़े का नाम है, घोड़े का नाम है, और किसके घोड़े का नाम है, किस लोक देवता के घोड़े का नाम है, ये आपको बताना है कमेंट करके। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसका आंसर जरूर बताएंगे, है ना। लोक देवता देवनारायण जी का मेला भरता है। देखिए दोस्तों लोक देवता देवनारायण जी का मेला भरता है, चैत्र अमावस्या को भरता है या फिर भाद्रपद शुक्ला छठ या सप्तमी को भरता है, या कार्तिक पूर्णिमा को या चैत्र कृष्णा द्वितीया को। लोक देवता देवनारायण जी का मेला दोस्तों भाद्रपद शुक्ला छठ और सप्तमी को भरा जाता है। अगर आपसे मैं बात करूं दोस्तों की अमूमन अधिकतर लोक देवताओं के मेले जो है कब भरे जाते हैं, तो भाद्रपद महीने में ही भरे जाते हैं। गोगा जी का मेला भाद्रपद, ठीक है, लिख दूं क्या, गोगा जी का मेला भाद्रपद में, तेजा जी का मेला भाद्रपद में, ठीक है, और अपने देवनारायण जी का मेला भाद्रपद में, सभी का मेला दोस्तों भाद्रपद में ही भरा जाता है लोक देवताओं के मेले। तो ये बातें आपको याद रखनी। रामदेव जी का मेला भाद्रपद में। अब आपको ये बताना है कि कृष्ण जन्माष्टमी भाद्रपद में आती है, कृष्ण जन्माष्टमी, उस दिन भी आ, एक लोक देवता का मेला आयोजित होता है, वो किसका होता है? बोले सर हड़बू जी का है क्या? अब आपको बताना हड़बू जी या मेया जी में से किसका मेला जो है जो है कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भरा जाता है, ये आपको बताना है कमेंट करके, ठीक है। ओके दोस्तों, तो ये सारी बातें जो है मैंने आपको बताई है कि ये आप ट्रिकली ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें अगर अगर कोई भाद्रपद के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन आए तो फिर उस पर जाने की आवश्यकता ही नहीं होती, ठीक है साहब। ओके, अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से गलत युग्म बताना है आपको, और लोक देवताएं संबंधित गांव भी है। फताजी सांथू गांव जालोर में इनका मंदिर है। झुंझार जी इमलोहा सीकर में इनका जन्म है, ये वहां पूजे जाते हैं। डूंग जी जवाहर जी साबला डूंगरपुर, नहीं सर साबला डूंगरपुर में तो संत मावजी है। कौन है दोस्तों? संत मावजी पूजे जाते हैं वहां। तो चलो साहब ये हम इस साइड ले लेते हैं। डूंगजी जवाहर जी दोस्तों शेखावाटी में पूजे जाते हैं। कहाँ पे? शेखावाटी में, ठीक है। तो ये बात आप याद याद रखेंगे। रूपनाथ जी कोलूमंड फलोदी में इनका मंदिर है। रूपनाथ जी वही जो बाबूजी के भतीजे, बूढ़ो जी के पुत्र, जिन्हें बालकनाथ के रूप में पूजते हैं हिमाचल प्रदेश में, और यहाँ हम और इनको झरड़ा जी भी कहते हैं, झरड़ा जी, ठीक है। ओके सर, याद रखेंगे। और ये जो थे ना, ये शेखावाटी सीकर याद रखेंगे आप, ठीक है। डूंगजी जवाहर जी। लक्की मेला किस लोक देवता का भरा जाता है? देखिए दोस्तों लक्की मेला जो है ये इनमें से कौन से लोक देवता का आयोजित होता है? तो भूरिया बाबा, बात कर लिया हम लोगों ने, अरनोद में आयोजित होता है। अरनोद आपके प्रतापगढ़ में पड़ता है, ठीक है। और जहां तक मुझे याद है, प्रॉपर याद नहीं है लेकिन आपको बता दिया जाएगा, अप्रैल में, अप्रैल मार्च अप्रैल में ये मेला आयोजित होता है, ठीक है। लक्की मेला भूरिया बाबा को याद रखेंगे दोस्तों। गौतमेश्वर बाबा भी कहते हैं। मीणा लोग इनके जो है आराध्य है, और मतलब कि आराध्य जाती है, और मीणा इनकी झूठी कसम नहीं खाते। तो ये बातें आपको याद रखनी है। अगला सवाल आपके लिए मैं क्या देना चाहूंगा, तो आपके लिए एक सवाल रहेगा कि दोस्तों ये सवाल आपके लिए है, या फिर मैं कहाँ पे लिखूं इस सवाल को, यहाँ पे लिख दूं क्या, यहाँ पे लिख देता हूं। पाबूजीरी बात, पाबूजीरी बात ये एक दोस्तों साहित्य है। ये क्या है? साहित्य है। और ये साहित्य किसके द्वारा लिखा गया, इसके लेखक के संबंध में आपको उत्तर देना है। लेखक, इस, इस साहित्य के लेखक कौन है, इसका आंसर आपको देना है दोस्तों। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसका आंसर जरूर देंगे, ठीक है। और बाकी दोस्तों सुबह पीवाईक्यू जो है अपन सीरीज शुरू करेंगे, और राजस्थान जी के रात्रि नौ बजे वाली क्लास का मैं आपको बता चुका हूं। अगर आप कंटिन्यू रहेंगे और मुझे लगेगा कि हाँ अब जो है आप लोग बढ़ पा रहे हैं या संख्या बल बढ़ पा रहा है, तो इस हिसाब से दोस्तों ये जो है ना, इस पे मैंने आपको बताया बहुत ज्यादा मेहनत भी लग रही है। इस क्लास के लिए मुझे कम से कम तीन से चार घंटे खर्च करने होते हैं, तब जाके कहीं जो है मैं आपको एक क्लास दे पाता हूँ। तो और उस पर भी इतना वो क्रेडिट नहीं आ रहा जितना मैं चाहूँ कि हाँ वास्तव में आ, मेरे भाई बहन देख रहे हैं, तो वो जो है वो ही नहीं पा रहा है। क्योंकि आ, जब तक आ, मेहनत का भी देखो जितनी मेहनत हो रही उतना तो जो है आप लोगों तक पहुंचे, लेकिन वो नहीं हो पा रहा हो पा रहा है। हो सकता है क्या पता यूट्यूब की बग्स हो या फिर यूट्यूब के कुछ ऐसे ऐसा ही कुछ हो गया होगा, मान लो एरर हो गया होगा, तो नोटिफिकेशन नहीं जा पा रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसे रोकने का प्रयास करूंगा। लेकिन अगर वास्तव में आप शेयर करते हैं और उस वजह से अगर बढ़ जाए तो फिर अलग बात, ठीक है। बाकी पीवाई को सीरीज आपके लिए नौ बजे कंटिन्यू रहेगी, ये भी है अभी तो है वैसे, बाकी आगे हम देखेंगे दोस्तों। तो इसका आंसर आप जरूर देंगे। अगर पहली बार है चैनल पर तो मैंने आपको बताया, आपको पीडीएफ तो यहीं पे मिलेगी भैया, कहीं पे भी जाने की आवश्यकता नहीं। आप ग्रुप में ऐड होंगे है ना, या नहीं भी होंगे, अगर हो भी जाएंगे तो भी आपको पीडीएफ इसी जो है वेबसाइट पर मिलेगी, और ग्रुप में ऐड नहीं भी होंगे तो भी आपको इसी वेबसाइट पर पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। होंगे या ना होंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर वास्तव में आप ग्रुप में भी ऐड होना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर अपना नाम और जिला लेकर मैसेज जरूर कर लेना ताकि हम आपको ग्रुप में भी ऐड कर सकें। ठीक है, अपना नाम और जिला लेकर ही मैसेज करें। ठीक है साहब, ओके, मिलते हैं अपन अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।